Hello friends, SSC MTS descriptive paper में दो तरह के लेटर पूछे जाते हैं, एक होता है फॉर्मल लेटर, दूसरा इनफॉर्मल लेटर। तो दोनों का हम लोग फॉर्मेट जानेंगे और काफ़ी शॉर्ट तरीके से, क्योंकि आप जो सब्जेक्ट होता है, जो बॉडी होती है, वो तो आप खुद लिख सकते हैं, ठीक है, उसका प्रैक्टिस से आप लिख पाएंगे, पर फॉर्मेट आपको हमेशा याद रखना पड़ेगा। तो देखिए ये फॉर्मेट है NCERT का, ठीक है। आपको पता होगा कि NCERT जो है ये भारत सरकार यानी केंद्र सरकार की एक संस्था है, ठीक है। एजुकेशन को लेकर ये बहुत सारी गाइडलाइंस जारी करती है और बहुत सारे रिसर्च करती है एजुकेशन को लेकर, और इसकी किताबें चलती हैं सीबीएसई में। तो ये NCERT के पैटर्न को हम लोग यहाँ पे देखेंगे कि NCERT कौन सा फॉर्मेट देता है और इसका फॉर्मेट को ही हम लोग को फॉलो करना चाहिए, क्योंकि ये सेंट्रल गवर्नमेंट का संस्था है। तो SSC हो या फिर सेंट्रल गवर्नमेंट के जितने भी जॉब्स वाली संस्थाएं हैं वो सब NCERT को फॉलो करेंगी, ठीक है। तो आप लोग को भी NCERT को फॉलो करना चाहिए। तो चलिए मैं दिखाता हूँ। देखिए यहाँ पे लिखा है given below is an example of format of a formal letter. तो यहाँ पे फॉर्मल लेटर का एक एग्जाम्पल दिया हुआ है। देखिए यहाँ पे क्या है, ये आपका अपना एड्रेस होता है, अपना नाम होता है, ओके। यहाँ पे आप खुद अपना एड्रेस देंगे, आप नाम चाहे तो दे सकते हैं, अदरवाइज जैसे यहाँ पे नाम दिया हुआ है आप चाहे तो दे सकते हैं, अदरवाइज इसकी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। आप सीधे यहाँ से अपना एड्रेस और उसके बाद डेट से स्टार्ट कर सकते हैं, जैसा कि मेरा सारा वीडियो में ऐसे ही किया जा रहा है, है ना। तो आप देखिए यहाँ पे ये जिस पर्सन को आप भेज रहे हैं उसका नाम और उसका एड्रेस यहाँ पे होता है। अब देखिए फिर एक सब्जेक्ट होता है। तो देखिए आप मेरे जितने भी वीडियोस देखेंगे सब इसी तरह का है, यानी कि हम लोग पूरा NCERT को फॉलो करते हैं, ओके। और इसीलिए SSC में मार्क्स कटने की कोई संभावना भी नहीं है। उसके बाद यहाँ पे आप सैल्यूटेशन का यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें आप लोग मेरे लेटर में देखते होंगे, जितने भी हम लोगों ने अपलोड किया है लेटर, सब में यही फॉर्मेट अप्लाई करते हैं हम लोग। उसके बाद आप यहाँ पे अपना जो भी है बॉडी पार्ट को फिल करेंगे और उसके बाद यहाँ पे देखिए एंडिंग कैसे करते हैं, तो विथ रिगार्ड्स, उसके बाद देखिए योर सिंसियरली, कई लोग यहाँ पे थैंकिंग यू, कुछ भी, ठीक है। तो हिंदी में धन्यवाद, इस तरीके से हम लोग लिख के ख़त्म करते हैं। उसके बाद सिंसियरली और फिर अपना नाम। तो यही फॉर्मेट तो सारे लेटर में हम लोगों ने फॉलो किया है। तो ये NCERT का है, इसमें कटने का कोई चांस नहीं है और बहुत ही ज़्यादा ये इंपॉर्टेंट फॉर्मेट है। ये शॉर्ट फॉर्मेट है, अगर आप या, इसको याद कर लेते हैं कि हाँ मेरे को इस जगह पे ये ये लिखना है, तो फिर लेटर तो इतना आसान है कि कुछ कहिए मत। ये सब आप याद करके ही चले जा रहे हैं, वहाँ पर बस पुट करना है और बॉडी पार्ट में थोड़ा सा आपको 10-15 मिनट जो भी टाइम बिताना है इसमें सोचने में कि क्या इसमें लिखें, ओके। उसके बाद आपके लिए कुछ ज़्यादा प्रॉब्लम आएगी नहीं।
अब एक चीज़ यहाँ पे देखिए, कई लोगों के मन में सवाल आ रहे हैं, तो वो चीज़ का यहाँ पे आंसर दिया हुआ है। देखिए लिखा है nowadays all the parts of letter are aligned on the left, this style is called full block style. तो मतलब ये हुआ कि अभी देखिए यहाँ पे सब कुछ लेफ्ट साइड से लिखा गया है, है ना। देखिए सब कुछ लेफ्ट साइड से लिखा गया है। पहले के लेटर क्या होते थे, यहाँ पे हम लोग एड्रेस डालते थे, फिर उसके बाद यहाँ पे डेट डालते थे, कुछ चीज़ें इधर लिखते थे, है ना। तो इस फॉर्मेट को अब क्या हुआ, नया थोड़ा सा चेंज किया गया है और इसी चीज़ को यहाँ पे NCERT ने लिखा है कि अभी का ये स्टाइल बन गया है कि सब कुछ लेफ्ट में, हालांकि राइट में भी लिखा जा सकता है, ऐसा नहीं है कि नहीं लिख सकते, ठीक है, तो राइट में भी लिख सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे देखिए कह रहा है कि डेट और signature are very important in letter. Date और सिग्नेचर, सिग्नेचर यानी कि ये वाला जो आप लिखते हैं अपना, ये ज़रूरी है और डेट बहुत ज़रूरी है, ओके, लेटर में। फिर कहता है we do not use commas after every line in address. और एड्रेस अगर आप लिख रहे हैं तो यहाँ पे सब जगह आपको कॉमा लिखने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। जैसे कि ये विद्यासागर गैस एजेंसी कंपनी है, फिर अमृत पेट है, तो हर जगह आपको कॉमा बैठाने की ज़रूरत नहीं है, ओके। चलिए अब आते हैं एक इनफॉर्मल लेटर की तरफ। देखिए ये इनफॉर्मल लेटर का ये फॉर्मेट है, तो इसमें हम लोग क्या समझेंगे, यहाँ पे देखिए ये भी आप लेफ्ट साइड से शुरू कर सकते हैं, देखिए बिल्कुल, और इस तरह के ही तो लेटर का फॉर्मेट हम लोग अपनाते हैं। हम लोग के जितने वीडियो हैं सब में ऐसा ही फॉलो किया गया है। देखिए यहाँ पे आप अपना एड्रेस डाल दीजिए, यहाँ पर डेट, उसके बाद जैसे होता है इनफॉर्मल लेटर, और उसके बाद देखिए यहाँ सब कुछ लेफ्ट साइड से है, by your affectionately with love all the best, जो भी हो, और फिर सिग्नेचर यानी कि अपना नाम। अब देखिए NCERT एक और चीज़ कहता है कि आप ऐसे तो लिख ही सकते हैं, ठीक है, ये जो इनफॉर्मल लेटर है इसमें तो आप लिख ही सकते हैं, ठीक है, इस तरीके से जो आप लिख रहे हैं ये ठीक है, ये गलत तो बिल्कुल नहीं है। आप चाहे तो ऐसे भी लिख सकते हैं, ठीक है। आप लोग जो कुछ लोग ऐसे लिख रहे हैं कि इधर अपना एड्रेस डाल दिए, इधर सेकंड पर्सन का एड्रेस डाल दिए, उसके बाद इधर से अपना स्टार्ट किए, फिर अपना इधर जो लिखते हैं, ये भी गलत नहीं है NCERT के हिसाब से। देखिए यहाँ पे भी कुछ बात लिखा है, समझ लेते हैं। The flexible format of the informal letter may also be used to seek information from the concerned authorities given below is an example. तो अगर आपको कुछ इन्फॉर्मेशन जानना है किसी अथॉरिटी से तो आप इस तरीके से भी लेटर लिखकर कर सकते हैं, ठीक है, लेकिन ये इनफॉर्मल में ही अप्लाई होगा, फॉर्मल आपको लेफ्ट साइड वाला ही करना चाहिए। तो आशा करता हूँ दोस्तों आपके सारे कन्फ्यूजन ख़त्म हो गए होंगे। ये NCERT का है, ठीक है। तो अगर इसका PDF चाहिए तो आप Telegram channel ज्वाइन कर लीजिए, मैं वहाँ पर इसको डाल दूंगा, आप वहाँ से डाउनलोड कर लीजिएगा। तो मिलेंगे किसी और हेल्पफुल वीडियो के संग, तब तक के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके चैनल के संग जुड़े रहें। Thank you.